तो पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि अवनी अपनी सास को शर्मिला के बारे में सब कुछ बता देती है, लेकिन फिर भी उसकी सास उसकी बात नहीं मानती है। वहीं इंस्पेक्टर आमिर घर वालों को बताते हैं कि सुनील ने ही उस दिन हेमा और खुद का एक्सीडेंट करवाया था। तो आखिर क्यों? आइए जानते हैं आगे की स्टोरी में। अब आगे। तो सुनील को पकड़ लिया जाता है। हे भगवान, ये क्या हो गया? पूरे खानदान की नाक कट गई है। पता नहीं किसकी बुरी नज़र लग गई है। हाँ माँ, वो जो भी है उसे तो बड़ी बद्दुआ लगी कि हमारी। देखना, कीड़े पड़ेंगे कीड़े। वहीं अवनी और बाकी घर वाले उन माँ बेटी की ऐसी बातें सुनकर वहाँ से दूसरे कमरे में चले जाते हैं। खैर, सुनील से बहुत सारी पूछताछ करने के बाद सब पता चलता है और घर वालों को सारी बात बताई जाती है।
सुनील ने कबूल किया है कि वो नहीं चाहता था कि हेमा माँ बने। इसके लिए पहले तो वो उसे प्रेगनेंसी रोकने वाली दवाइयाँ देता रहा, लेकिन जब मामला उसके हाथ में नहीं रहा तो उसने ऐसा काम किया।
देखा माँ, कहता था ना मैं, भैया कहीं गलत चल रहे हैं। और आपने तो बेवजह ही अवनी के साथ इतना बुरा बर्ताव किया।
तो मुझे क्या मालूम था ये सब? और क्या, एक तो माँ इतनी परेशान है और तुम ऊपर से माँ को ही बोले जा रहे हो।
शर्मिला दीदी, आप तो चुप ही रहो। आपने लव मैरिज की है और उसके बाद भी आपसे अपना परिवार नहीं संभाला गया।
देखो ना माँ।
क्या देखें? सब दिख रहा है। इतना सब हो गया और ऊपर से यहाँ पर आकर आग लगाती रहती हो। आपको तो ये भी नहीं पता कि आपका पति कहाँ पर है।
अजय, ज़्यादा मत बोल, वरना।
दीदी, बहुत हुआ, अब और नहीं।
तभी अपनी वहाँ आ जाती है। अजय, शर्मिला दीदी, इनसे ऐसे बात मत करो। हाँ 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 आ गई नाटक करने तू।
दीदी, मैं आपकी बातों को नजरअंदाज करता रहता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं हमेशा ही नजरअंदाज करता रहूँगा।
अजय पागल हो गया है क्या? यही सिखाया है मैंने तुझे, ऐसे बात करते हैं अपनी बहन से। नहीं माँ, अजय और अपनी भाभी को मेरा इस घर में रहना ही अच्छा ही नहीं लगता, तो मैं जा रही हूँ यहाँ से। और शर्मिला जल्दी से रोते हुए अपने कमरे में जाती है और सामान पैक करने लगती है। तभी वैजयंती उसके पास आ जाती है। बेटा नहीं नहीं, उन लोगों की बात मत सुन, मैंने कहा ना, छोड़िए सब। नहीं माँ, अब बहुत हो गया। तो हाथ में सूटकेस लिए शर्मिला बाहर आती है और अवनी की तरफ़ गुस्से से देखते हुए वहाँ से निकल जाती है। वहीं आनंद की तबीयत ज्यादा ठीक नहीं रहती थी, इसलिए वह भी इन चीजों से तंग आ चुका था।
क्या हो गया है ये सब? समझ नहीं आता कि आखिर किस किस को क्या क्या कहूँ मैं।
ये बस आपकी बहुओं की वजह से ही हुआ है। तो अगले दिन अजय और अवनी बाहर आकाश से मिलने जाते हैं।
मैंने बड़ी मुश्किल से उसकी इंफॉर्मेशन वगैरह निकाली है। अजीत ने बताया है कि वो अभी किसी रेस्टोरेंट के बाहर है।
हम्म, you are a genius Ajay. चलो अब जल्दी वहां पर पहुंचते हैं। दोनों वहां पर पहुंच जाते हैं। वहां आकाश बैठकर कोने वाली टेबल पर कॉफी पी रहा था कि तभी दोनों पति पत्नी उसके पास जाते हैं और आकाश उन्हें देखकर चौंक जाता है।
आप यहाँ?
डोंट वरी आकाश, हम तुमसे लड़ाई करने नहीं आए हैं, हम बस तुमसे कुछ बात करना चाहते हैं।
हाँ बोलिए।
आकाश, देखो हमें पता है कि तुम शर्मिला को चाहते हो, लेकिन आकाश मैं समझता हूँ कि तुम एक समझदार आदमी हो। तुम अपनी वजह से किसी और का घर टूटने नहीं दोगे ना, है ना? ये आप दोनों क्या बोल रहे हैं? मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। देखो आकाश, अब सब कुछ तुम्हारे हाथ में है। मेरी बहन शर्मिला का घर टूटने से बचा लो, प्लीज़।
हाँ आकाश, तुम्हें नहीं पता कि शर्मिला जी के पति का क्या हाल हो रहा है। वो तो दो दिन से कॉल भी नहीं उठा रही हैं।
लेकिन वो एक अच्छा इंसान नहीं है, वो शर्मिला के लायक ही नहीं है, वो तो मारता पीटता भी है उसे।
आकाश ऐसा इसलिए कह रहा था क्योंकि शर्मिला ने उसे अपने पति के बारे में हमेशा बुरा ही बताया था।
नहीं आकाश, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तुम्हें झूठ बताया गया है, इस बात में एक भी सच्चाई नहीं है।
हाँ हम जानते हैं उन्हें, आखिर वो मेरी नंद है। और दोनों मिलकर शर्मिला और निखिल की सारी बात बता देती हैं। वहीं आकाश को निखिल के लिए अच्छा नहीं लग रहा था और वह हैरान था कि शर्मिला ने उसे झूठ बोला था।
हम्म निखिल के साथ बहुत गलत हो रहा है, लेकिन आगे नहीं होगा, चिंता मत करिए।
मुझे पता था कि आप जरूर समझ जाएँगे। Thanks.
Thank you so much.
तो वहीं कुछ दिन और बीत जाते हैं, लेकिन निखिल का कोई अता पता नहीं चलता। तो कुछ ही दिनों बाद अचानक शर्मिला रोते हुए अपने मायके वापस आती है। माँ माँ, बुरी खबर है, पुलिस को नहर के पास एक लाश मिली है जिसका हुलिया निखिल की तरह बताया जा रहा है।
क्या? नहीं, ये नहीं हो सकता।
हाँ, मैं तो विधवा हो गई माँ, अब क्या होगा? अरे रो मत बेटी, अनहोनी को कौन टाल सकता है, चुप हो जा। वहीं अवनी और हेमा भी उसको सांत्वना देती हैं। खैर, निखिल अब दुनिया छोड़ चुका था। तो एक दिन बिंदु गैस पर दूध रखकर खड़ी थी और उसके सामने दूध उबल रहा है, लेकिन उसका ध्यान तो कहीं और है और तभी वहां पर अवनी आ जाती है। अरे बिंदु, तुम्हारे सामने दूध उबल रहा है और, और तुम्हारा ध्यान कहाँ है? क्या हुआ, सब ठीक है ना? अरे दीदी, वो, वो, वो कुछ नहीं, सब ठीक है। क्या बात है, कुछ प्रॉब्लम में है तो बता दो। नहीं, आप टेंशन मत लो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वो छत पर पड़े कपड़े भी सूख गए होंगे ना, मैं लेने जा रही हूँ। और बिंदु वहां से चली जाती है। अरे छत पर तो कपड़े हैं ही नहीं, इसको क्या हुआ अब? वहीं बिंदु छत पर जाकर रो रही थी। शायद ये सब मेरे कर्मों का ही फल है। तो दो दिन बाद अवनी खुशी खुशी हेमा के पास आती है। जेठानी जी, मैंने आपके लिए बहुत अच्छी नौकरी ढूंढ ली है। अच्छा, मुझे करना क्या होगा देवरानी जी? मेरी एक फ्रेंड है, उसका बहुत बड़ा पार्लर है, वहाँ एक रिसेप्शनिस्ट की जरूरत है, तो मैंने उससे बात कर ली है। थैंक यू देवरानी जी। हाँ हाँ, तो आप तैयारियां कर लीजिए, कल से ही जाना है वहाँ आपको। हाँ जरूर। तो अगले दिन से हेमा अपने काम पर जाना शुरू कर देती है। वहीं यह सब अवनी की सासू माँ और ननद को कहाँ गवारा था। अब दोनों मिलकर अवनी को परेशान करने के लिए नए नए रास्ते ढूंढने लगे। कभी उससे कुछ काम करने को कहते तो कभी कुछ। तो एक दिन अवनी की तबीयत खराब हो जाती है। क्या हुआ देवरानी जी, आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही? हाँ जेठानी जी, कई दिन से रात में थोड़ी देर तक जाग रही हूँ ना, और नींद भी पूरी नहीं हो पा रही है। अच्छा, पढ़ाई के लिए क्या?
हाँ, मेहनत करनी तो जरूरी है ना। मेरी वजह से आपको बहुत कष्ट उठाने पड़ रहे हैं देवरानी जी, मैं नौकरी छोड़ देती हूँ। अरे नहीं नहीं जेठानी जी, ये आप कैसी बातें कर रही हैं? इतनी छोटी सी बात के लिए आप अपनी जॉब दांव पर लगा देंगी? नहीं नहीं। लेकिन आपको घर का इतना सारा काम करना पड़ रहा है। अरे कोई बात नहीं जेठानी जी, वैसे भी मेरे साथ बिंदु है ना, फिर? हाँ। और वैजयंती दरवाजे के बाहर से कान लगाकर ये सब बातें सुन रही थी। तेरी नौकरी तो मैं छुड़ाकर ही रहूंगी हेमा, तू बस देखती जा। तो अगले दिन कमलेश वैजयंती के घर आया है। दोनों मिलकर बहुत देर से गप्पे लड़ा रहे हैं। मेरी दोनों बहुएं तो बेकार हैं। पहले तो छोटी बहू को मैंने थोड़ा सा प्यार दिया, दुलार दिया, इसलिए क्योंकि उसकी शादी में बहुत सारा दहेज मिला था, लेकिन वह तो सर पर ही चढ़ गई।
हाँ हाँ, काफी पढ़ी लिखी है और बड़ी फास्ट इंग्लिश बोलती है टाटा करके।
हाँ, बस इन्हीं चीजों का घमंड है उसे, जुबान पर तो उसकी बिल्कुल भी लगाम नहीं है। और बड़ी बहू, उसके बारे में तो तौबा तौबा, क्या ही कहूँ।
हाँ, आजकल तो कोई गारंटी नहीं किसको कैसी बहू मिल जाए।
हाँ वही तो, मेरे ही नसीब फूटे हैं। अच्छा ये सब छोड़, तू ये बता कि तू शादी कब कर रहा है?
हम्म, अभी इस पर मेरा कोई खास विचार नहीं है दीदी, बाद में देखेंगे।
ओहो, तेरा तो हमेशा यही जवाब रहता है।
अच्छा दीदी, अब बिंदु दिखाई नहीं दे रही है।
अरे आज बिंदु की तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए वह अपने कमरे में आराम कर रही है।
अच्छा दीदी, आपके घर में तो नौकरों की भी मौज है।
मामा जी, बिंदु इस घर की नौकर नहीं है, वो इस घर की बेटी जैसी है।
हम्म, अच्छा है।
खैर अब क्योंकि निखिल इस दुनिया में नहीं रहा तो शर्मिला और आकाश की भी शादी तय हो जाती है। कुछ वक्त बाद अजय की दूर की चाची के लड़के की शादी है और सभी लोग वहां जा रहे हैं, लेकिन बिंदु और शर्मिला नहीं जाते।
अच्छा ठीक है, गेट अंदर से लॉक कर लेना। अब हम लोग जा रहे हैं, ध्यान रखना।
हाँ ध्यान रखेंगे, डोंट वरी। और सभी लोग शादी के लिए निकल जाते हैं। बिंदु तो डर मत, मैं तेरे साथ हूँ। जब तक मैं तेरे साथ हूँ कुछ गलत नहीं होने दूंगी तेरे साथ। हाँ दीदी, लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा है, हमें वो सब नहीं करना चाहिए था। अरे तू इतना डर मत, उस आदमी को तो हम अच्छे से सबक सिखाकर ही रहेंगे, देखती जा। हाँ दीदी, मुझे अपने से ज्यादा अपने माता पिता और अपनी छोटी बहन गुनगुन की चिंता है। अगर मुझे कुछ हो गया तो उनका क्या होगा? अरे बिंदु, तुझसे कहा ना, तू चिंता मत कर इतना, कहा ना शांत रहे। और थोड़ी देर तक दोनों हॉल के रूम में ही बैठे रहते हैं, लेकिन इसी बीच शर्मिला को बहुत तेज नींद आने लगती है और वो सोफे पर ही बैठे बैठे सो जाती है। तभी पीछे से एक आदमी आता है जिसे देखकर बिंदु बहुत डर जाती है। अगले दिन सब घर आकर चौंक जाते हैं क्योंकि घर से सारा कैश और जेवर गायब थे और बिंदु भी गायब है। हे भगवान, यकीन नहीं होता कि बिंदु ऐसा कर सकती है। लेकिन माँ, बिंदु ऐसा क्यों करेगी? हो सकता है कि उसके साथ कुछ गलत हुआ हो।
हाँ, हमें इंस्पेक्टर आमिर को ये सब बताना होगा। हाँ अजय, बताओ उनको सब।
हाँ कमलेश, आजकल तो किसी पर भी भरोसा नहीं करना चाहिए। तो आखिर यह सब किसने किया था? क्या इन सब चीजों के पीछे बिंदु ही थी? ये तो हमें आगे के एपिसोड में ही जानेंगे, तो देखना ना भूलिए रिश्ते का एपिसोड 10।